नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मुशिन वी कंपनी आज हम आपके लिए लेके आए हैं कैसा बिजनेस आइडिया जिसे आप अपने घर से शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हैं चोटा सा यह बिजनेस है जितना इंवेस्टमेंट आप अब शुरू कर सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं यह बिजनेस क्या है कैसे शुरू करना है और क्या इसका का इंवेस्टमेंट है चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आप अपना खुद का नोटबुक्स का ब्रांड बना सकते हैं इस वीडियो में हम बताएंगे नोटबुक्स बनाकर उसे सेल करने को दोस्तो यह है एक बड़ा बिजनिस और मैनुफेक्चरिंग बिजनिस अधिकतर अच्छा मुनाफ़ा देता है नोटबुक्स की सबसे आधा खरीद स्कूल और कॉलिज के स्टुडेंट्स के दुआरा होती हैं इस से अलग गवर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर के सभी ओफिस में इसका प्रयोग होता है इसके अलावा सभी दुकानों पर और सभी बिजनिस में अपना हिसाब और बाकी जानकारी रखने के लिए भी नोटबुक का यूज होता है नोटबुक की मार्किट बहुत बड़ी है और अगर ऐसे में आप इसकी मैनुफेक्शरिंग का बिजनिस करते हैं तो आप इससे बहुत अच्छा बिजनिस सेटप कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम इसी बिजनिस की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं की कैसे आपको नोटबुक बनाना शुरू करना है क्या मशीन चाहिए होगी कैसी और कितनी जगे चाहिए होगी कितना खरचाएगा इस काम में और कितना मुनाफ़ा आप इस काम में ले सकते हैं तो आप इस वीडियो को हम तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर दें तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगेह कपर बन करना होता है जहां से आप इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीन खरीदनी होती है और कच्छा माल खरीदना होता है इसके बाद आप दो या तीन कारीगर लगा कर काम को शुरू कर सकते हैं माल तियार करने के बाद आप उसे होलसेल और रिटेल मार्केट में बेशते हो और मुनाफ़ा कमाते हो अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितनी जगेह चाहिए होगी दोस्तो आपको इस काम के लिए कम से कम 40 किस जगेह की दुरत होगी जहां से आप माल को तियार करतकते हो और जगे किसी भी इस्तान पर हो सकती है इस काम में अच्छी लोकेशन की आपको दुरत नहीं होगी चूंकि आप माल सिर्फ तियार कर रहे हो उसे आपको बेशना नहीं है उस इस्तान से तो इस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितने रुपे में आपको मिल जाएंगी दोस्तो आज हम आपको बताएंगे model 3 के बारे में जिसमें हमारा पहला मशीन आता है notebook stitching machine motorized दूसरा आता है notebook edge squaring machine और तीसरा आता है paper cutting machine semi automatic तो इन तीनों मशीनों से आप starting करके सभी type का notebook बना सकते हो तो आप देख सकते हो वीडियो में कि कैसे आपका notebook stitching हो रहा है आपने paper और title को इकठा करके रख देना है और इसने automatically pin लगाते जाना है दूसरे number पे आपका आता है notebook edge squaring machine pin लगे होए notebook को आपने edge squaring machine में लेके जाना है उसमें रखोगे और button प्रेस करोगे इसने automatically back square कर देना है squaring करने के बाद आप देख रहे हो जैसे दो दो copy का set है उसको single single में convert करने के लिए paper cutting machine का काम होता है तो paper cutting machine में आपने notebook रखनी है यह सारी semi automatic button से operate है इसमें कोई manual operation नहीं है आपने button दबाना और इसने automatically सारा cutting करते जाना है तो यह 3 machine है semi automatic model में जो हमारे यहां model 3 में मिलेगा आपको मिलेगा आपको जो इसने दो कोई आपको जो हमारे यह जो कहाज़ा आपको झाम हो आपको झाल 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 तो ये थी तीन मशीने नोटबुक मैनुफेक्चरिंग के लिए सबसे पहले नोटबुक स्टेचिंग मशीन फिर आपने देखा एज स्क्वेरिंग मशीन और ये देखा आपने सेमी आटोमेटिक पेपर कटिंग मशीन इन तीनों मशीनों के आपके कॉस्टिंग तक्रीबन साड़े पांच से लेके 6 लाग के आसपस आपको मिल जाएगी और इसके साथ अगर आपने पैकिंग मशीन लेना हो जिसमें आपका श्रिंग पैकिंग होगा तो वो भी आप ले सकते हो उसको लेने से ये आपका फैदा होगा जैसे नोटबुक आप देख लिए हो रेडी हुई है इनको आप पैक करके रख सकते हो जिससे आपका स्टॉक में रखना काफी असान है और नोटबुक को कभी कोई मौश्चर नहीं आता तो आप वो भी लेना चाहो तो वो भी साथ में ले सकते हो तो आपका 6-6-6 लाग के अंदर सारा मश्चर वी का सेटब आ जाता है अब आपको बताते हैं कि कच्छे माल क्या लगेगा कहां से मिलेगा और कितने रुपे परसी किलो के हिसाब से मिलेगा दोस्तो कच्छे माल में आपको पेपर और नोड़ बुक का कवर खरीदना होगा इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए दोस्तो नोड़ बुक का पेपर लाइनिंग वाला पूरी तरह से तियार मिल जाता है और notebook cover भी आपको त्यार मिल जाते हैं आप अगर चाहें तो notebook cover पर order पर अपनी notebook का नाम लिखवा सकते हैं जिससे आप अपने नाम की notebook market में sale कर सकते हैं इससे आगे चल कर आपका अपना notebook brand भी बन सकता है दोस्तो ये कच्चा माल आपको किसी भी बड़े शहर की wholesale market में मिल जाएगा और दोस्तो ये कच्चा माल 50 रुपे से लेकर 60 रुपे परसी किलो तक आपको मिल जाएगा जागे है मशीन और कच्चे माल की विवस्था करने के बाद आपको man power चाहिए होगी जिसके लिए आप दो कारीगर रख सकते हैं माल तयार करने के लिए अब इस काम को शुरू करने में कुल कितने पैसे लगेंगे आप आपको इसके बारे में बता देते हैं दोस्तो आप बात करते हैं प्रॉफिट की इस काम में 100 पेज की एक notebook त्यार करने में आपका जो खर्च आएगा वो 9 रुपे से 10 रुपे होगा और आप इसको अगर wholesale market में बेचेंगे तो आपको एक notebook पर 4 रुपे से 5 रुपे मिल जाएंगे अगर रिटेल मार्किट में आप अपना माल ले जाकर बेजते हैं तो एक ही नोटबुक पर आपको 7 रुपे से 8 रुपे मिल जाएंगे तो दोस्तो इस काम में मुनाफ़ा भी अच्छा है एक बार आप अकर इस काम को शुरू कर लेते हैं तो आपको बस होलसेल और रिटेल मार्किट में अपने सम्मन्द अच्छे करने होंगे जिससे आप जादा से जादा माल बेच सकें इतना ही था आज की वीडियो में इन वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं जिससे आपको हमारी सबी वीडियो सी जानकारी मिलती रहें बाए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं झाल झाल